हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म BSc Biowallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में हम BSc 2nd Semester यानी कि फर्स्ट ईयर के सेकेंड पार्ट BSc 2nd Semester के एग्जामिनेशन 2022 का यानी कि Privious Year Question Paper जो कि केमिस्ट्री का है उसका पेपर आपके सामने डिस्कशन करने वाले हैं। यानी कि 2022 में पूर्वांचल विश्वविद्यालय यानी कि जो कि जौनपुर में है, पूर्वांचल विश्वविद्यालय ने केमिस्ट्री का पेपर कंडक्ट कराया था 2022 में। ठीक है, जो केमिस्ट्री का पेपर कराया था आज उसी को हम आपके साथ डिस्कशन करेंगे, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, क्योंकि यहाँ से कुछ क्वेश्चन आपको रिपीट होने के चांसेस रहते हैं। यानी कि 2022 में वो क्वेश्चन देखने को मिलता है, 2023 में भी देखने को मिल सकता है। तो उसी संदर्भ में हम ये, आ, जो है कि आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। तो आपको भाई जो पेपर होता है आपको पता ही 75 मार्क का होता है, जिसमें 3 घंटे की टाइमिंग मिलती है। जो पेपर होता है वो 3 सेक्शन में होता है, सेक्शन ए, बी और सी। जो पेपर का नाम है वो है bio organic and medicinal chemistry, यानी कि कुछ बायो ऑर्गेनिज्म सॉरी ऑर्गेनिक का नाम जो उसके बारे में पढ़ना है और मेडिसिनल केमिस्ट्री के बारे में, यानी कि कौन कौन से ऐसे मेडिसिन हैं या जो, जो कि कौन कौन से ऐसे केमिकल हैं जिससे मेडिसिन को बनाया जाता है। तो आपको हालाँकि पता ही है कि हम bsc 4th semester की यानी कि किसी भी सेमेस्टर हो बीएससी का, उसमें केवल हम जूलॉजी एंड बॉटनी, ठीक है, जूलॉजी और बॉटनी की ही प्रिपरेशन कराते हैं, तैयारी कराते हैं। लेकिन कुछ स्टूडेंट की जो कि बहुत सारे मैसेज आए कि सर bsc 2nd Semester का अगर आप पेपर दे देते तो ठीक रहता, या फिर आप एक वीडियो के माध्यम से समझा दीजिए पेपर किस प्रकार से पुटअप किया जाएगा। तो पेपर हम आपको डिस्कस कर दें, लेकिन इसका मुझे बहुत कम आइडिया है कि क्या क्वेश्चन का जो है कि इस साल क्या पैटर्न होगा, क्या, क्योंकि जो है कि पैटर्न तो वही सेम रहेगा, बिकॉज हम आप कह सकते हैं कि क्योंकि हम इसको, अ, डीपली तो कभी पढ़ाए नहीं है और ना ही बहुत इस पर मेरा फोकस रहा, तो क्वेश्चन कहाँ से पुटअप किया जा सकता है इसके मुझके कोई आइडिया, मुझे कोई आइडियाज़ नहीं है, और ना ही हम मतलब इन सब प्रश्नों के ज़्यादा क्वेश्चन का आंसर जान, जान सकते हैं। तो आपको केवल हम क्या कर सकते हैं कि इस पीडीएफ का क्वेश्चन पेपर को आपको दिखा दें किस प्रकार से कौन क्वेश्चन पूछा गया था। तो सेक्शन ए में आपको 10 क्वेश्चन है जो कि 20 अंक का होगा, यानी कि 2 अंक का एक क्वेश्चन होगा। 10 क्वेश्चन पूछा गया है। आपसे पूछा गया what is the anomer, anomer क्या होता है इसके बारे में पूछा है, उसका एक एग्जाम्पल। साथ ही साथ अमीनो एसिड्स क्या है, what does an amino acid, यानी कि जो अमीनो अम्ल होता है, अमीनो एसिड होता है, उसके बारे में पूछा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बिंदु पर क्या बिंदु पर, तो सॉरी ये इसी का पार्ट है, यानी कि अमीनो अम्ल एक अम्ल की घुलनशीलता आइसोइलेक्ट्रिक बिंदु पर कम क्यों होती है, तो वो पूछा है आपसे। थर्ड क्वेश्चन है भाई आरएनए कितने प्रकार के होते हैं, टाइप्स ऑफ आरएनए। सेल क्या होती है, यूनिट सेल, सेल की मतलब जो सेल होती है उसकी क्या यूनिट है, क्या इकाई है। फिर पूछा आपसे प्लास्टिक क्या होता है। State two uses silicon, silicon के दो उपयोग के बारे में पूछा है आपसे। फिर आपसे पूछा है इपोक्सी रेजिन क्या होता है, उसके बारे में बताइए। फिर पूछा आपसे ग्लूकोज का फार्मूला, मतलब ग्लूकोज से फ्रैक्टोज कैसे बनेगा उसके बारे में आपसे पूछा है, ग्लूकोज है तो कैसे बन सकता है फ्रैक्टोज में। फिर पूछा है write the structure of crystal violet, crystal violet जो होती है उसका स्ट्रक्चर पूछा है। सेंगर रिएजेंट पूछा है आपसे, अभिकर्मक क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ जाएगा शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जो कि पाँच क्वेश्चन आपको अटेंड करने होते हैं, सात नौ क्वेश्चन में से आपको, जो कि twenty mark to two hundred about word में लिखने पड़ते हैं आपको। पहले आपसे पूछा है ओसाजोन, ठीक है, यानी कि write the down the mechanism of osazone for sorry osazone formation, osazone बनाने की क्रियाविधि पूछा है आपसे, mechanism of osazone for osazone. फिर आपसे पूछा है how will you prepare the amino acid by Cope synthesis and Strecker synthesis, यानी कि आप कूप सिंथेसिस, ठीक है, इसको आप लोग कूप पढ़ेंगे, Cope synthesis and Strecker synthesis के द्वारा अमीनो अम्ल का यानी कि अमीनो एसिड का कैसे निर्माण करेंगे, कैसे बनाया जाएगा वो पूछा है। Differences between RNA and DNA, RNA DNA में क्या अंतर है। एचआईवी और एड्स का जो कि कौन सी औषधि औषधि बनाई जाएगी उसके बारे में। फिर आपसे शॉर्ट नोट पूछा है क्रिस्टल लैटिक्स में, सेंट्रल सिमेट्री में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है P N C L two क्या होता है, इसका होल ट्वाइस इससे रिएक्शन कराया गया है तो उसमें क्या मिलेगा वो आपसे पूछा गया है। फिर आपसे पूछा गया है give the synthesis and uses following question, जो क्वेश्चन दिया गया है उसका आपसे किस प्रकार से उसकी सिंथेसिस हुई, कैसे बनाया जाएगा, यानी कि उसकी विधि क्या है और उसका कुछ उपयोग पूछा है, जैसे फिनॉल, फॉर्मेल्डिहाइड और नाइलॉन एट, एट, सिक्सटी सिक्स। फिर पूछा है आपसे कि जो इलेक्ट्रॉन अवधारणा होती है यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्सेप्ट कलर की, उस पर रंजक का, उससे आपसे पूछा गया क्वेश्चन। सेक्शन सी आता है आपसे, तो इसमें दो क्वेश्चन आपको अटेंड करने होते हैं, 500 वर्ड में लिखना होता है आपको, तो आप सबको पता ही है। फिर आता है लिखा है इसमें give synthesis and uses of Congo red and malachite green, यानी कि कांगो लाल और मेलाचाइट, यहाँ पे मेलाचाइट ग्रीन, मेलाचाइट ग्रीन के संश्लेषण तथा उसके उपयोग के बारे में बताइए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है write the mechanism of आयनिक विनाइल, ठीक है, आयनिक विनाइल और प्रो सॉरी पॉलीमेरिज्म, पॉलीमरिज्म आप पूछा गया है इसके बारे में। और आपका लास्ट क्वेश्चन आता है, सॉरी थर्ड बारहवां क्वेश्चन, डी ग्लूकोज की साइज क्या होगी, उसका रिंग कैसा बनता है वो पूछा है। फिर discuss, discuss the light scattered scattering method for the determination of molecular mass of polymer, यानी कि जो बहुलक होता है पॉलीमर जिसको बोलते हैं उसके अणुभार ज्ञात करना है और उस पर कुछ प्रकाश प्रकीर्णन विधि के बारे में बताना है, उसके प्रकाश प्रकीर्णन की क्या विधि है उसके बारे में आपसे पूछा गया। तो ये BSc 2nd Semester का पेपर था जो कि आपका जल्द ही पेपर होने वाला है। अगर आपको भाई bsc 4th semester की आप तैयारी कर रहे हैं, जिसमें आप अगर जूलॉजी बॉटनी ली है तो आपको हमारे यूट्यूब चैनल के द्वारा सारी कंप्लीट तैयारी कराई जाती है, आप प्लेलिस्ट उठा के देख सकते हैं। जूलॉजी बॉटनी सबकी तैयारी कराई जाती है। जल्द ही हम फर्स्ट सेमेस्टर की क्लास चलें चालू करेंगे और साथ ही साथ फिफ्थ सेमेस्टर की भी क्लास चलेगी। अगर कोई हमको अच्छा टीचर बेस्ट मिलता है तो हम फिफ्थ सेमेस्टर में केमिस्ट्री और फर्स्ट सेकेंड सेमेस्टर में कम फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में केमिस्ट्री पढ़वाने की भी ट्राई करेंगे, ठीक। तो पेपर अगर आपको इस पेपर का पीडीएफ चाहिए या नोट्स चाहिए, मतलब सॉरी ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप के थ्रू इस पेपर का पीडीएफ यानी कि ये पेपर प्राप्त कर सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको टेलीग्राम पे नहीं मिल रहा है तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे सिंपली आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे nine five nine eight three zero eight zero four four पे, ठीक है, व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करके आप इसका जो भी पीडीएफ है आप हमसे प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में किसी नए टॉपिक के साथ।